देश भर में इन दिनों मुस्लिम भहिलाओं के हिजाब पहनने का मामलाग गरमाया हुआ है हिजाब पर अलग-अलग लोगों की अलग-अलग प्रतिक्रियायत देखने को मिल रही है इसी बीच बिगबॉस 11 की एक्स कंटेस्टेंट महजबी सिद्धिगी ने हिजाब पहनने का ऐलान कर दिया है महजबी ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर एक पोस्ट शेयर कर बताया कि वो अब अल्ला के रास्ते पर चलेंगी और हमेशा हिजाब पहनेंगी बिगबॉस 11 में एक कामनेर के रूप में शाविल होने वाली महजबी ने अपनी पोस्ट में ये भी बताया कि वो सना खान से इंस्पार होकर चकाचोंत की दुनिया से तौबा कर रही है हमेशा हिजाब पहनने का फैसला ले रही है महजबी की ये पोस्ट सोशल मेडिया पर च्छाई वे है महजबी ने अपने पोस्ट में लिखा मैं इसलिए ये लिख रही हूँ क्योंकि मैं दो साल से बहुत ज़्यादा परेशान थी मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था ऐसा क्या करूं जिसे मुझे सुकून मिले इंसान जब गुना करता है तो गुना की लज़द तो थोड़ी तेर में खत्म हो जाती है लेकिन गुना कयामत तक रहता है मैं जबी ने आगी लिखा मैंने महसूस किया है कि मैं अपनी असल जिन्दगी को भूलकर दुनिया के दिखावे वाली जिन्दगी जी रही थी अल्ला की नाफर्मानी करके इंसान को कभी सुकून नहीं मिल सकता मैं जबी ने आगी ये भी लिखा आप चाहे लोगों को खुश करने के लिए कितना भी अच्छा कर ले चाहे कितना भी वक्त दे लोग आपकी कद्र नहीं करेंगे इससे बहतर है कि आप अल्ला को राजी रखने के लिए अपना वक्त लगाए जिससे मेरी और आपकी आखरत बहतर हो जाए मैं जबी ने आगी अपनी पोस्ट में साना खान का सिक्र करते हुए लिखा मैं साना खान बहन को एक सार से फॉलो कर रही थी मुझे उनकी बाते अच्छी लगती थी उन्हें देख मेरे अंदर सुकून का शौक जागा उन्होंने ये भी कहा मुझे अल्ला से तौबा कर कि जो सुकून मिला मैं लफजों में बयान मही कर सकती जो सुकून में टूट रही थी वो मुझे नमाज यानि अल्ला की अबादत करके मिला अब मैंने ये नियत कर ली कि मैं हमेशा हिचाब में रहूंगी अल्ला मेरे गुनाहों को माफ फर्माए मुझे नेक रास्ते पर चलने की टौफिक फर्माए पता दे की मैं जबी ने बिग बॉस 11 में एक कॉमनर बनकर एक्ट्रिली थी शो में वो ज़्यादा कमाल नहीं कर पाए लेकि शो के बाहर आते ही मैं जबी फैशनेबल बन गई थी उनका में गोवर देखकर हर कोई हैरान रहे गया लेकिन उन्होंने अब ग्लैमर वर्ट सी तौबा कर ली है